क्या Jamia Millia Islamia anti national university है? आइए इस वीडियो में जानते हैं कि जामिया की शुरुआत कैसे हुई और कौन लोग थे इसके फाउंडेशन में और इन सब के बीच गांधी जी का क्या कंट्रीब्यूशन था। जामिया मिलिया इस्लामिया की शुरुआत ब्रिटिश राज में हुई। 29 अक्टूबर 1920 को अलीगढ़, उत्तर प्रदेश में जामिया की बुनियाद रखी गई। 1925 में जामिया मिलिया इस्लामिया को दिल्ली के करोल बाग में शिफ्ट किया गया। 1 मार्च 1935 को जामिया मिलिया इस्लामिया को ओखला में शिफ्ट किया गया, जो कि आज यूनिवर्सिटी की करंट लोकेशन है। सवाल यह है कि उस वक्त ऑक्सफोर्ड ऑफ द ईस्ट कहे जाने वाली इलाहाबाद यूनिवर्सिटी और मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज कहे जाने वाली अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के होते हुए जामिया मिलिया इस्लामिया की क्या ज़रूरत थी। जामिया मिलिया इस्लामिया को बनाने का मेन रीज़न था ब्रिटिश इन्फ्लुएंस को कम करना और एक ऐसी यूनिवर्सिटी बनाना जिसमें ब्रिटिशर्स की इन्वॉल्वमेंट ना हो, क्योंकि जो जेएमआई के फाउंडर्स थे मोहम्मद हसन देवबंदी, मोहम्मद अली जौहर, हाकिम अजमल ख़ान, मुख्तार अहमद अंसारी, अब्दुल मजीद ख्वाजा और डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, इन सब लोगों का मानना था कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इन्फ्लुएंस्ड है ब्रिटिशर्स से, और इन सब लोगों ने मांग की कि हमें एक नई नेशनल मुस्लिम यूनिवर्सिटी चाहिए जो ब्रिटिशर्स से इन्फ्लुएंस ना हो और फ्री हो। इस यूनिवर्सिटी का मेन पर्पस था सारे कम्युनिटी के स्टूडेंट्स को प्रोग्रेसिव एजुकेशन देना और इंडियन नेशनलिज्म सिखाना। डॉक्टर जाकिर हुसैन ने जामिया मिलिया इस्लामिया के मूवमेंट को एजुकेशन और कल्चर का स्ट्रगल बताया, जिसका एम था इंडियन मुस्लिम्स को नेशनल कल्चर में इन्वॉल्व करना इस्लाम के साथ साथ। उन्होंने कहा कि जामिया मिलिया इस्लामिया प्रमोट करेगी पैट्रियोटिज़्म को और इंडियन मुस्लिम गर्व से नेशनल मूवमेंट और देश के फ्यूचर प्रोग्रेस में हिस्सा ले सकेंगे। किसी भी स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी को चलाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है फ़ंड्स की। 1925 में जब जामिया फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहा था, तब बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि जामिया का मुस्लिम नाम होने की वजह से फ़ंड्स नहीं मिल रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों ने सजेस्ट किया कि अगर जामिया का मुस्लिम नाम ड्रॉप कर दिया जाए तो शायद फ़ंड्स मिलने लगे। जेएमआई के फाइनेंशियल क्राइसिस के वक्त महात्मा गांधी ने जेएमआई के फाउंडर्स के मॉरल को बूस्ट किया और उन्होंने कहा कि जेएमआई को चलाना ही होगा, चाहे इसके लिए मुझे भीख क्यों ना मांगनी पड़े। जेएमआई को महात्मा गांधी का सपोर्ट मिला, जिनका ये मानना था कि जेएमआई हज़ारों स्टूडेंट्स की ज़िंदगी बदल सकती है कॉमन कल्चर और वर्ल्ड व्यू के ज़रिए। जामिया मिलिया इस्लामिया के फाउंडर्स ने ब्रिटिश गवर्नमेंट से किसी भी तरीके का फाइनेंशियल हेल्प लेने से मना कर दिया और उन्होंने गांधी जी के साथ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को बायकॉट किया, क्योंकि गांधी जी का ये आइडिया था कि हम ब्रिटिशर्स के साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे और अपने खुद के इंस्टीट्यूशंस बनाएंगे। 1940 में जामिया मिलिया इस्लामिया ने मोहम्मद अली जिन्ना के पाकिस्तान आइडिया को भी रिजेक्ट कर दिया था। पार्टीशन के वक्त जब कम्युनल किलिंग्स हो रही थी, रिफ्यूजीज़ हुमायूं टॉम्ब और पुराने किले में रह रहे थे। तब जामिया मिलिया इस्लामिया एक पीस ऑफ हेवन बना हुआ था और जामिया ने शेल्टर दिया हिंदू और सिख रिफ्यूजीज़ को। जो लोग जामिया मिलिया इस्लामिया को एंटी नेशनल यूनिवर्सिटी समझते हैं या जो लोग इसके नाम से इसको इस्लामिक यूनिवर्सिटी समझते हैं, उनको मौलाना हुसैन अहमद मदनी की बुक कंपोजिट नेशनलिज्म को पढ़ना चाहिए। तो क्या जामिया मिलिया इस्लामिया को एंटी नेशनल यूनिवर्सिटी समझा जा सकता है? मेरे ख़्याल से तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी ब्रिटिश गवर्नमेंट और जो लोग देश को बांटने की बात करते थे उनके ख़िलाफ़ ही बनी हो तो उसे एंटी नेशनल कैसे समझा जा सकता है? अगर हम जामिया मिलिया इस्लामिया के बनने से सिर्फ चार साल पहले जाएं तो हमें एक और सेंट्रल यूनिवर्सिटी मिलती है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का एम जामिया मिलिया इस्लामिया से अलग था। जहां जामिया में ब्रिटिशर्स का बाइकॉट चल रहा था, वहीं बीएचयू को मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ मिलकर इसे बनाया जा रहा था। 1907 में होमलैंड रूल लीग की फाउंडर एनी बेसेंट ने रॉयल चार्टर के लिए अप्लाई किया, जिस पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कोई जवाब नहीं दिया। 4 फरवरी 1916 को लॉर्ड हार्डिंग, जो उस वक्त वाइस रॉय ऑफ इंडिया थे, उन्होंने बीएचयू की स्थापना की। एक तरफ लोग सेल्फ गवर्नेंस की बात कर रहे थे और दूसरी तरफ लोग ब्रिटिशर्स से हेल्प लेकर उनके आइडियाज़ को प्रमोट कर रहे थे। जामिया मिलिया इस्लामिया को पहली बार एंटी नेशनल यूनिवर्सिटी गुजरात के एक इंटायर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट श्री नरेंद्र मोदी ने बोला था, जब वो गुजरात में एक गैदरिंग को संबोधित कर रहे थे।
पकड़े गए हैं, दिल्ली में जो आतंकवादी पकड़े गए हैं, कल दिल्ली के एक यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी, इस यूनिवर्सिटी ने पब्लिकली घोषणा की है कि इस आतंकवादियों की रक्षा करने के लिए कोर्ट का मुकदमा जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी लड़ेगी, खर्च यूनिवर्सिटी करेगी। अरे डूब मरो, डूब मरो।
जामिया के दो स्टूडेंट्स को टेरर चार्ज में अरेस्ट किया गया था, जिसको यूनिवर्सिटी ने इलीगल अरेस्ट बताया था और उनको लीगल एड देने की बात की थी। 13 दिसंबर 2019 को सीएए एनआरसी के खिलाफ जामिया के स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे और सारे कम्युनिटी के स्टूडेंट्स का ये मानना है कि सीएए एनआरसी कंपोजिट नेशनलिज्म के ख़िलाफ़ है। भक्तों और गोदी मीडिया के लॉजिक का तो एक अलग ही लेवल है। इनका ये मानना है कि जामिया के स्टूडेंट्स वंदे मातरम नहीं बोलते, क्रिकेट मैच देखने को ये देशभक्ति नहीं समझते और सरकार की सारी एंटी नेशनल पॉलिसीज़ को अपोज करते हैं, इसलिए ये एंटी नेशनल है। गोदी मीडिया और भक्तों को ये पता ही नहीं है कि देश और सरकार दो अलग-अलग चीज़ें हैं। 15 दिसंबर 2019 को प्रोटेस्ट कर रहे स्टूडेंट्स पे दिल्ली पुलिस ने लाठी चार्ज किया, टीयर गैस छोड़े, यूनिवर्सिटी के अंदर विदाउट जामिया अथॉरिटी के परमिशन के घुसकर लाइब्रेरी में पढ़ रहे बच्चों को मारा। 100 से ज़्यादा लोग घायल हुए, 15 लोगों को अरेस्ट किया गया और 50 से ज़्यादा लोगों को डिटेन किया गया। दोस्तों, जो यूनिवर्सिटी बनी ही है पैट्रियोटिज्म सिखाने के लिए, वो यूनिवर्सिटी एंटी नेशनल कैसे हो सकती है? जो लोग एंटी नेशनल इस यूनिवर्सिटी को बोलते हैं उनको पहले ख़ुद को देखना चाहिए और जामिया के बारे में पढ़ना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।